नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है competition Community का ये खास initiative fast track revision course में। इस रिवीजन कोर्स में टारगेट है हमारा CGPSC का प्रारंभिक परीक्षा, जो कि 9 फरवरी 2019 को होने वाला है। उसी के मद्देनजर हम लोग यहाँ पर संपूर्ण सिलेबस को एफटीआर के माध्यम से रिवाइज कर रहे हैं। आज का वीडियो शुरू करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आया हूं। और इसके अलावा मैं बता देता हूं कि आज रात तक या फिर कल आप लोगों को छत्तीसगढ़ साप्ताहिक करंट अफेयर वाला वीडियो मिलेगा। उस वीडियो को जरूर अटेम्प्ट कीजिएगा, क्योंकि जितने भी इसमें आसपास इस सप्ताह में जो इंपॉर्टेंट इवेंट्स हुए हैं बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हैं, तो उन सारे को हम लोग वहां पर कवर करेंगे। शुरुआत करेंगे, लेकिन नए जो बच्चे हैं उनको एक बार मैं बता देता हूं कि सुबह आठ बजे पॉलिटी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जरूर कीजिएगा। ये लास्ट सप्ताह है पॉलिटी के क्वेश्चंस का, बारह वीडियोस यानी कि बारह चैप्टर का हमारा प्लान था। उसके बाद पॉलिटी के क्वेश्चंस के बाद उसके बाद बाकी सिलेबस की तरफ आगे बढ़ेंगे। इसके अलावा पांच बजे करंट अफेयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस छत्तीसगढ़ के करते रहिएगा। छत्तीसगढ़ का जैसे ही खत्म होता है उसके बाद हम लोग नेशनल करंट अफेयर और इंटरनेशनल पे आ जाएंगे और रात को आठ बजे छत्तीसगढ़ का जीएस का वीडियो आप लोग साथ में करते चलिएगा। और एक इंपॉर्टेंट बात, आज है इकतीस दिसंबर 2019 यानी कि साल का आखिरी दिन। कल मुलाकात होगी, यानी कि अब जो हमारा और आपका मुलाकात होगा वो होगा अगले साल। तो आप लोगों को एडवांस में न्यू ईयर की बहुत बहुत शुभकामनाएं, हैप्पी न्यू ईयर। आप अपने लाइफ में नए साल में क्या बदलाव लाने वाले हो ये सोचो और हमारे साथ भी साझा कर सकते हो नीचे कमेंट बॉक्स में। तो इस साल क्या-क्या बदलाव होने वाले हैं आपके जीवन में, आपने क्या सोचा है ये हमारे साथ शेयर कर सकते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिएगा। इसके अलावा मैं आप लोगों को एक बात और बता देता हूं, जैसा मैंने बताया था कि एफ टी आर इकतीस जनवरी 2020 को खत्म होगा और 2 फरवरी को एक राज्य स्तरीय test series ऑर्गेनाइज किया जा रहा है बिल्कुल मुफ्त। आप में से कोई भी हिस्सा ले सकता है इस test series में। रजिस्ट्रेशन कल से यानी कि 1 जनवरी 2020 से शुरू हो रहा है। रजिस्ट्रेशन के लिए आप हमारी वेबसाइट competition community dot com पर विजिट कर लें, वहां पर सारी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। और वहां जो कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है या फिर आपके स्क्रीन के बगल में जो नंबर दिया हुआ है, इन नंबर्स पर कॉल करके आप हमसे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं, अधिक जानकारी भी ले सकते हैं। तो उस टेस्ट को देने के लिए या फिर उससे जुड़ने के लिए आप रजिस्ट्रेशन जरूर करवा लीजिएगा। लास्ट डेट आपका होगा रजिस्ट्रेशन का 25 जनवरी 2020। ठीक है, तो चलिए आज का हम लोग अपना डिस्कशन शुरू करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है और ये क्वेश्चंस खासकर आपके जो पिछले दिसंबर महीने में जो जो इंपॉर्टेंट इवेंट्स हुए हैं वहां से निकाले गए हैं, क्योंकि दिसंबर से पहले हमने बहुत सारे क्वेश्चंस कर रखे थे, तो दिसंबर के एक बार भी क्वेश्चन कर लेते हैं। और कल वाला सेशन यानी कि जो नए साल में आपको सेशन मिलेगा ना, छत्तीसगढ़ करंट अफेयर वाला, जो शाम को पाँच बजे जो, जो बजे जो वीडियो मिलेगा वो बहुत इंपॉर्टेंट होगा। इंपॉर्टेंट इसलिए होगा क्योंकि 2019 में ना छत्तीसगढ़ को जितने भी इंपॉर्टेंट नेशनल अवार्ड्स मिले हैं, चाहे वो छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट को मिला हो, चाहे वो किसी व्यक्ति को मिला हो या संस्थान को मिला हो, वो सब कल हम लोग डिस्कस करने वाले हैं नए साल में। तो न्यू ईयर एंजॉय कीजिए, लेकिन कल न्यू ईयर में पांच बजे वाला वीडियो जरूर देखिएगा। चलिए आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, इक्कीस दिसंबर 2019 को संपन्न नगरीय निकाय चुनाव में कुल कितना प्रतिशत मतदान हुआ? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस साल आप लोगों को पता है कि नगरीय निकाय चुनाव और 2020 के पहले महीने जनवरी में आपका पंचायत का चुनाव भी हो रहा है, तो यहां से इंपॉर्टेंट कुछ हम लोग यहां पर प्रश्न जरूर करेंगे। तो जो पहला प्रश्न है, आप बताइए कि कितना परसेंट मतदान हुआ इस साल नगरीय निकाय चुनाव में। सबसे पहला प्रश्न तो आपसे यही बनता है कि ये चुनाव कब संपन्न हुआ, तो मैंने प्रश्न में ही बता दिया है 21 दिसंबर 2019 को संपन्न हुआ। ऑप्शन ए है आपके सामने 70.23 percent, option B 74.68 percent, option C 78.3 percent या फिर ऑप्शन डी 81.08 परसेंट। तो बताइए इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो होगा आपका आपका ऑप्शन सी 78.73 परसेंट। इस नगरीय निकाय चुनाव 2019 में जितना मतदान हुआ वो 78.73 परसेंट हुआ, याद रखिएगा। और पिछला जो नगरीय निकाय चुनाव था उससे 0.77 परसेंट ज्यादा मतदान हुआ है। अब हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि सर्वाधिक मतदान कहाँ हुआ और सबसे कम मतदान कहाँ हुआ। तो सबसे पहले अगर हम लोग जिला वाइज बात करें कि कौन से जिले में सबसे अधिक मतदान हुआ है, तो आपका धमतरी जिले में सर्वाधिक मतदान हुआ है और परसेंटेज है यहाँ आपका 86.62 परसेंट। और सबसे कम अगर हम मतदान जिले वाइज में बात करें तो सबसे कम मतदान हुआ है आपका बीजापुर में, ठीक है। और कितना परसेंट मतदान हुआ है यहाँ पर बीजापुर में 59.88 परसेंट, ठीक है। इसके अलावा अगर हम यहाँ पर नगर पंचायत की बात करें तो धमतरी का भखारा नगर पंचायत में सबसे अधिक चुन मतदान हुआ है 93 परसेंट। नगर पालिका की अगर हम बात करें कोरबा जिले में कटघोरा नगर पालिका में सबसे ज्यादा मतदान हुआ है 85.80 परसेंट। और अगर हम लोग नगर निगम की बात करें तो सर्वाधिक नगर निगम कौन सा है जहां पर सबसे ज्यादा मतदान हुआ है, तो ये है आपका राजनांदगांव, जहां पर 76.95 परसेंट मतदान हुआ है। तो इस तरह से नगरीय निकाय चुनाव का मतदान प्रतिशत याद रखिएगा, टोटल याद रखिएगा, जिला वाइज याद रखिएगा, और यहां पर नगर निगम, नगर पालिका और नगर पंचायत से संबंधित भी यहां पर जो जितने मैंने इंपॉर्टेंट डेटा बताए इन सबको ध्यान में रखिएगा। हम चलिए इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में छत्तीसगढ़ के कुल कितने नगरीय निकायों में चुनाव संपन्न हुआ है? आपके सामने ऑप्शन है 165, option B 151, option C 153, option D 155। ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए। आप लोगों को पता है कि छत्तीसगढ़ में एक सौ पैंसठ नगरीय निकाय हैं और इस एक सौ पैंसठ नगरीय निकाय में से इस 2019 के चुनाव में कितने नगरीय निकायों में चुनाव संपन्न हुआ है, तो ये इसका जवाब जो होगा वो होगा ऑप्शन बी, यानी कि एक सौ इक्यावन नगरीय निकायों में चुनाव संपन्न हुआ। एक सौ इक्यावन नगरीय निकाय किस प्रकार से थे? तो 10 यहाँ पर आपका था नगर निगम, 38 यहाँ पर था नगर पालिका और 103 नगर पंचायत, यानी कि एक सौ इक्यावन। नगर निगम की अगर हम बात करें तो तीन नगर निगम में 2019 में चुनाव ना होकर दिसंबर 2019 में होगा। कौन-कौन से नगर निगम है ये? एक आपका बिरगांव है, दूसरा आपका भिलाई चरोदा है यानी कि चरोदा भिलाई, और तीसरा आपका भिलाई है। और चूंकि रिसाली भी जो है अब अस्तित्व में आ चुका है, तो रिसाली भी अस्तित्व में आ चुका है, तो जो दिसंबर 2020 में नगरीय निकाय का चुनाव होगा वो चार नगरीय निकायों में चुनाव होंगे। आपका रिसाली भी उसमें आ जाएगा, भिलाई भी आ जाएगा, इसके अलावा चरोदा भिलाई भी आ जाएगा और आपका बिरगांव भी आ जाएगा। ठीक है, इन बातों को ध्यान रखिएगा, प्रश्न पूछे जा सकते हैं। चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में फिर से नगरीय निकाय चुनाव से संबंधित क्वेश्चन है, जवाब दीजिएगा। छत्तीसगढ़ नगरीय निकाय चुनाव 2019 का परिणाम जारी किया गया, कब इसका रिजल्ट आया बताइए आप लोग। ऑप्शन है आपके सामने 21 दिसंबर, ऑप्शन बी है 24 दिसंबर या 25 दिसंबर या 26 दिसंबर। बताइए इसका फटाफट क्वेश्चन, और जितने क्वेश्चन सही होते हैं वो नीचे कमेंट बॉक्स में करते जाइएगा और लास्ट में टोटल जरूर कीजिएगा। अगर ज़्यादा सही करते हो तो खुद को अच्छा लगता है, अच्छा मोटिवेशन फील होता है, और अगर गलतियां होती हैं तो बहुत कुछ सीखने को मिल जाता है। तो इसलिए टोटल जितना भी आपका होता है ना नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ठीक है, चलिए तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन बी, 24 दिसंबर को रिजल्ट आया इस नगरीय निकाय चुनाव का। रिजल्ट किस प्रकार से रहा एक बार थोड़ा सा हम लोग ओवरऑल यहाँ पर बात कर लेते हैं। और आप लोगों को पता है कि रिजल्ट के बाद जो है 15 दिन के अंदर में प्रथम सम्मेलन होता है, उसके बाद अब महापौर किस तरह से अपॉइंट होंगे। तो जिन नगर निगम में महापौर की नियुक्ति की जाएगी वो जब भी नियुक्त हो जाते हैं तो एक वीडियो छत्तीसगढ़ साप्ताहिक करंट अफेयर वाले में पूरा एनालिसिस कर दूंगा, उसको जरूर आप लोग करके जाइएगा। ठीक है, तो टोटल जो वार्ड थे इस इलेक्शन में 2840 वार्ड थे, जिसमें से कांग्रेस को मिला एक हज़ार दो सौ तिरासी वार्ड में जीत, भाजपा को यानी कि भारतीय जनता पार्टी को मिला 1131 वार्ड में जीत, जनता कांग्रेस, कांग्रेस यानी कि अजीत जोगी की पार्टी को मिला 36 वार्डों में जीत, और अन्य में यानी कि निर्दलीय को मिला यहाँ पर तीन सौ चौंसठ वार्डों में जीत। तो इस तरह से जो ऊपर ऊपर रिजल्ट हैं आप लोग यहाँ पर ध्यान में जरूर रखिएगा। उसके अलावा जब महापौर की नियुक्ति हो जाएगी तो वहाँ पर हम लोग इसको थोड़ा सा ब्रीफ में और एनालिसिस कर लेंगे। चलिए चलिए इसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। छत्तीसगढ़ पंचायत 2020 में कुल कितने चरणों में आयोजित किया जाएगा, यानी कि छत्तीसगढ़ पंचायत 2020 जो है कुल कितने चरणों में यानी कि कितने फेसेस में इसका आयोजन किया जाएगा। हाल ही में इसका अनाउंसमेंट किया गया है, तो बताइए कुल कितने फेसेस में इसका आयोजन किया जाएगा। आपके सामने ऑप्शन है 1, 2, 3 या फिर 4। चलिए बताइए इस क्वेश्चन का जवाब। इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी।
ठीक, तीन चरणों में छत्तीसगढ़ में पंचायतों का चुनाव संपन्न होगा। वो तीन चरण का डेट कब है, यानी कि शुरुआत कब से होगा? 28 जनवरी। दूसरा डेट है आपका 31 जनवरी और तीसरा जो फेस होगा यानी कि जो तीसरा डेट है आपका वो है 3 फरवरी। ठीक है, तो इस बात को ध्यान रखिएगा, पंचायत चुनाव तीन चरणों में होने वाला है। और पंचायत चुनाव से संबंधित यहाँ पर कुछ और फैक्ट्स मैं आप लोगों को बता दूं। इस पंचायत चुनाव में जो टोटल मतदाता होंगे यानी कि टोटल जो वोटर्स होंगे उनके नंबर से एक करोड़ चौवालीस लाख अड़सठ हजार सात सौ तिरसठ, जिसमें से पुरुष होंगे आपके पंचानवे लाख चौवन हजार दो सौ बावन और महिला जो वोटर्स होंगे बहत्तर lakh sixty nine thousand two hundred seventy four. ठीक, तो इस तरह से नंबर्स याद रखिएगा वोटर्स का और कितने चरणों में इलेक्शन होने वाले हैं इस बात को भी ध्यान रखिएगा। और जो रिजल्ट आएगा वो 6 फरवरी से टोटल 6 चरणों में रिजल्ट आएगा पंचायत चुनाव का। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में देश में महिलाओं के खिलाफ बढ़ते अपराधों के बीच छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय द्वारा राज्य के कितने जिलों में फास्ट ट्रैक कोर्ट का गठन किया जाएगा? आप लोगों को पता है कि हैदराबाद में अभी जो कुछ भी हुआ, वहाँ पर जिस तरह से एक रेप की घटना हुई, उसके बाद जिस तरफ से पुलिस की तरफ से एनकाउंटर किया गया, तो वो सारी चीज़ें बहुत सुर्खियों में थी। उसके बाद छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट ने छत्तीसगढ़ के 9 जिलों में पॉक्सो एक्ट के तहत में जो है फास्ट ट्रैक कोर्ट का गठन किया है। तो आंसर आप लोगों को पता चल गया, सी सही है, यानी कि 9 जिलों में फास्ट ट्रैक कोर्ट का गठन किया गया है। ये 9 जिले किस प्रकार से हैं? आपका सबसे पहला है बलरामपुर रामानुजगंज, दूसरा बिलासपुर, तीसरा दुर्ग, चौथा जांजगीर चांपा, पांचवा कोरिया, छठवां रायपुर, सातवां राजनांदगांव, आठवां आपका सूरजपुर और नौवां आपका अंबिकापुर। इन 9 जिलों में फास्ट ट्रैक कोर्ट का गठन किया गया है। ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है यहाँ से। और किसके अंडर में किया गया, किस एक्ट के तहत में, मैंने आपको बताया पॉक्सो। इसका फुल फॉर्म होता है the protection of children from sexual offence act. ये आया था 2012 में, इफेक्टिव हुआ था 2013 से। ये खासकर बच्चों के खिलाफ जो यौन शोषण की घटनाएं होती थी और जिस तरह से निर्भया के कांड हुआ था उसके बाद इस एक्ट को लाया था। और 2019 में इस एक्ट में एक बहुत बड़ा संशोधन भी हुआ था। उस एक्ट में संशोधन के तहत जो है, इस एक्ट के तहत में जो दोषी है उसको फांसी तक की सजा का प्रावधान किया गया था। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किन्हें छत्तीसगढ़ विधानसभा का पांचवा उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है? ऑप्शन है आपके सामने मनोज मंडावी, ऑप्शन बी है सत्यनारायण शर्मा, ऑप्शन सी है अमरजीत भगत या फिर ऑप्शन डी देवती कर्मा।
तो देखिए इस प्रश्न में तो सबसे पहले आपका एक जवाब ये भी छूटा हुआ है, एक प्रश्न यहाँ से ये भी बनता है कि छत्तीसगढ़ का कौन से क्रम का उपाध्यक्ष विधानसभा का नियुक्त किया गया है। तो पांचवा मैंने प्रश्न में ही मेंशन कर दिया है, तो याद रखिएगा कि पांचवा विधानसभा उपाध्यक्ष हाल ही में किन्हें नियुक्त किया गया है? मनोज मंडावी को। क्रम याद रखिएगा, पांचवा विधानसभा उपाध्यक्ष है। और वर्तमान समय में विधानसभा के अध्यक्ष कौन है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा, चरणदास महंत। उपाध्यक्ष कौन है? मनोज मंडावी। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब जो होगा वो होगा हमारा ए। अब यहां पर आपसे मिलान वाला भी क्वेश्चन पूछ सकता है या क्रॉस करने वाला भी क्वेश्चन पूछ सकता है। विधानसभा उपाध्यक्ष के नाम दे दे और बोले कि इनमें से कौन छत्तीसगढ़ विधानसभा में कभी भी उपाध्यक्ष नियुक्त नहीं किए गए हैं। तो एक बात को ध्यान रखिएगा, प्रथम विधानसभा उपाध्यक्ष नियुक्त किए गए थे छत्तीसगढ़ में बनवारी लाल अग्रवाल, दूसरा आए आपका रमजीत सिंह सॉरी, और तीसरा आए बद्रीधर दीवान, और चौथा नारायण चंदेल, और पांचवा कौन? मनोज मंडावी। ठीक, ध्यान रखिएगा। चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किन्हें छत्तीसगढ़ का मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी नियुक्त किया गया है? मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी की जब मैं बात कर रहा हूं तो यहां पर मैं बात कर रहा हूं चीफ इलेक्शन ऑफिसर की, ना कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर की। यहां पर बहुत सारे लोगों ने डाउट क्रिएट किया और बहुत सारे लोगों ने ये सवाल पूछा, क्योंकि जब मैंने एक वीडियो में बताया था, राम सिंह ठाकुर के बारे में बताया था, चीफ इलेक्शन कमिश्नर के बारे में बताया था, तो लोग यहाँ पर कमेंट कर रहे थे कि ये रीना कंगाले को हाल ही में नियुक्त किया गया है, रीना कंगाले होंगे। तो डिफरेंस आप लोग यहाँ पर समझिए, चीफ इलेक्शन कमिश्नर अलग होता है और चीफ इलेक्शन ऑफिसर अलग होता है। तो छत्तीसगढ़ राज्य निर्वाचन आयोग के आयुक्त कौन है, यानी कि कमिश्नर कौन है, तो राम सिंह ठाकुर है। और हाल ही में मुख्य निर्वाचन ऑफिसर यानी कि मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी जो नियुक्त किया गया है वो रीना कंगाले को कंगाले को नियुक्त किया गया है। और किन की जगह पे नियुक्त किया गया है इस बात को ध्यान रखिए, ये आपके सुब्रत साहू की जगह पे नियुक्त किया गया है। सुब्रत साहू को हाल ही में सेक्रेटरी बनाया गया है गृह मंत्रालय का, तो इस बात को ध्यान रखिएगा। रीना कंगाले अब यहाँ पर चीफ इलेक्शन ऑफिसर अपॉइंट किए गए हैं। तो इस क्वेश्चन का जो हमारा सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन बी। देखिए फिर से बोल रहा हूं, कंफ्यूज मत होइएगा, चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो हैं वो राम सिंह ठाकुर हैं और चीफ इलेक्शन ऑफिसर जो हैं आपके रीना कंगाले हैं। ठीक है, चलिए इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किन्हें छत्तीसगढ़ मुख्यमंत्री भूपेश बघेल का नया सचिव नियुक्त किया गया है? ऑप्शन है अजय सिंह, ऑप्शन बी है आरपी मंडल, ऑप्शन सी है टामन सिंह सोनवानी या फिर रघुवर नाथ। तो इस क्वेश्चन में कुछ ज़्यादा कुछ नहीं रखा है समझाने को, बस इतना याद रखिए कि किन्हें मुख्यमंत्री भूपेश बघेल का नया सचिव नियुक्त किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब आपका ऑप्शन सी होगा, टामन सिंह सोनवानी। ठीक, बस इतना याद रखिएगा, इससे ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं हो सकता। अगर पूछा जाए तो बस इतना ही पूछा जाएगा आपसे। ठीक है, चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश का दूसरा मक्का प्रोसेसिंग प्लांट कहाँ लगाया जाएगा? एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, इसका हाल ही में अनाउंसमेंट किया गया है। ऑप्शन ए है आपके सामने बलरामपुर, ऑप्शन बी है रायपुर, या फिर ऑप्शन सी जसपुर, या फिर ऑप्शन डी धमतरी।
इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है बलरामपुर। पहला मक्का प्रोसेसिंग यूनिट लगाने की घोषणा जो है आपके बस्तर में किया गया था और दूसरा आपका सरगुजा डिवीजन यानी कि बलरामपुर और रामानुजगंज में किया गया है और ये रामचंद्रपुर विकासखंड में होगा आपका बलरामपुर और रामानुजगंज जिले के, और निकाफ कंपनी की तरफ से इस प्लांट को लगाया जाएगा। तो पहला मक्का प्रोसेसिंग यूनिट कहाँ? बस्तर डिवीजन में। दूसरा कहाँ? सरगुजा डिवीजन में। सरगुजा में कहाँ? आपका बलरामपुर रामानुजगंज जिले के आ, रामचंद्र विकासखंड में। ध्यान में रखिएगा। और इन्हीं दोनों डिवीजन में सबसे ज्यादा छत्तीसगढ़ में मक्के का उत्पादन भी किया जाता है। एक बस्तर डिवीजन हो गया और एक आपका सरगुजा डिवीजन हो गया। ठीक है, याद रखिएगा, पूछा जा सकता है। चलिए इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ में आयोजित पहला आदिवासी नृत्य महोत्सव के मुख्य अतिथि थे। यहाँ पर कुछ आदिवासी नृत्य महोत्सव से संबंधित दो चार क्वेश्चंस कर लेते हैं हम लोग, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस तो पूछा जाना कंफर्म है। तो आदिवासी नृत्य महोत्सव से संबंधित जितने क्वेश्चंस बनते हैं वो आप लोग करके जरूर जाइएगा। और जब छत्तीसगढ़ साप्ताहिक करंट अफेयर वाला वीडियो जो मैं आपको बोला कि आज शाम को या फिर कल आप लोगों को मिलेगा, तो उसको कर कर जाइएगा, क्योंकि उसमें मैं थोड़ा सा एनालिसिस करने वाला हूँ छत्तीसगढ़ आदिवासी नृत्य महोत्सव से संबंधित। ठीक है, तो चलिए बताइए कौन थे इस छत्तीसगढ़ आदिवासी नृत्य महोत्सव के मुख्य अतिथि। ऑप्शन है राहुल गांधी, सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी या फिर रॉबर्ट वाड्रा। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा आपका ऑप्शन ए राहुल गांधी। छत्तीसगढ़ में जो आदिवासी नृत्य महोत्सव आयोजित किया गया, पहला आदिवासी नृत्य महोत्सव था राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव, आयोजन 27, 28 और 29 दिसंबर को किया गया। ठीक है, और इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो नेक्स्ट प्रश्न में हम लोग देखते हैं। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है याद रखना ना, इसका सही जवाब कौन क्या होगा? ए राहुल गांधी मुख्य अतिथि थे। दूसरा प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में आयोजित पहला आदिवासी नृत्य महोत्सव में कुल कितने देशों के कलाकारों ने हिस्सा लिया? एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न बन जाता है। हालांकि नाम था राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव, लेकिन इसको अंतर्राष्ट्रीय पहचान दिलाने की पूरी कोशिश की गई। तो कितने देशों के यहाँ पर कलाकारों ने हिस्सा लिया? आपके सामने ऑप्शन है छह, सात, आठ या फिर नौ। तो यहाँ पर छह देशों के कलाकारों ने हिस्सा लिया है। वो छह देशों के नाम भी आप लोग याद रखिएगा, क्योंकि वहां से भी पूछा जा सकता है। पहला नाम है बांग्लादेश, दूसरा श्रीलंका, तीसरा थाईलैंड, चौथा युगांडा, पांचवा बेलारूस और छठवां आपका मालदीव। इन छह देशों के कलाकारों ने भी हिस्सा लिया। इसके अलावा आ, इसके अलावा राष्ट्रीय स्तर पे 25 राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के कलाकारों ने भी हिस्सा लिया है। और टोटल अगर देश, टोटल अगर राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय कलाकारों की संख्या मिला दें तो ये टोटल 1350 के आसपास में कलाकारों ने टोटल यहाँ पर हिस्सा लिया है। ठीक, इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदिवासी नृत्य महोत्सव में कुल कितने श्रेणियों में पुरस्कार वितरण किया गया?
ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। अगर राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव का आयोजन किया गया है तो टोटल कितने चरणों में पुरस्कार वितरण किया गया है, इस बात का जवाब भी हमारे पास होना चाहिए। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन सी, टोटल चार श्रेणियों में यहाँ पर पुरस्कार वितरण किया गया है। उन चार श्रेणियों का मैं नाम बता देता हूँ, ध्यान रखिएगा, और किनको किनको पुरस्कार मिला है, कौन सा राज्य जीता है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। पहला श्रेणी है विवाह एवं अन्य संस्कार, लिख लीजिएगा विवाह एवं अन्य संस्कार। इसमें फर्स्ट प्राइज मिला है गौर माड़िया, यह छत्तीसगढ़ का लोक नृत्य है, और दूसरा पुरस्कार मिला है डमचक, ये झारखंड का लोक नृत्य है, और तीसरा पुरस्कार मिला है विवाह नृत्य लद्दाख टीम एवं तमांग सेलो सिक्किम के टीम को। इसके बाद जो दूसरी कैटेगरी आ जाती है वो है पारंपरिक त्यौहार एवं अनुष्ठान श्रेणी में, जिसमें पहला अवार्ड आपका मिला है सिंगारी ओडिशा को, द्वितीय मिला है तारपा महाराष्ट्र को, तृतीय मिला है छाऊ झारखंड एवं कोमकोया आंध्र प्रदेश को। इसके बाद अगर हम लोग तीसरे कैटेगरी में आ जाते हैं तो फसल कटाई एवं कृषि श्रेणी में प्रथम पुरस्कार मिला है कर्मा तिहार बिहार को, द्वितीय मिला है झांझी उत्तर प्रदेश को, तीसरा मिला है ममिता त्रिपुरा एवं टोडा तमिलनाडु को। और अन्य पारंपरिक विधाएं श्रेणी में अगर हम बात करें चौथे श्रेणी को, तो इसमें फर्स्ट प्राइज मिला है बगरवाल उत्तराखंड को, द्वितीय मिला है गद्दी रास हिमाचल प्रदेश और तृतीय मिला है राठवा गुजरात एवं डांग गुजरात। तो इतना अगर याद नहीं भी रख सकते हो तो चारों कैटेगरी में जो फर्स्ट प्राइज जिनको जिनको मिला है बस आप लोग उतना ध्यान में रख लीजिएगा, उतना मेरे हिसाब से काफी होगा। चलिए इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी उद्यानिकी एवं वानिकी विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया जाएगा? बताइए इस क्वेश्चन का सही जवाब। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और हाल ही में विधानसभा में एक विधेयक भी पारित किया गया है इस यूनिवर्सिटी की स्थापना से संबंधित। आपके सामने ऑप्शन ए है पाटन, बी जसपुर, सी राजनांदगांव या फिर डी धमतरी। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब जो होगा ए होगा पाटन। दुर्ग जिले के पाटन और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल का विधानसभा क्षेत्र भी है, तो पाटन में आपका प्रदेश का पहला उद्यानिकी विश्वविद्यालय खोला जाएगा जिसका नाम होगा महात्मा गांधी उद्यानिकी एवं वानिकी विश्वविद्यालय। और जसपुर में एक इसके अंडर में महाविद्यालय खोले जाने का भी प्रस्ताव यानी कि घोषणा किया गया है। ठीक है, तो याद रखिएगा ऑप्शन ए जो है इस प्रश्न का हमारा सही जवाब होगा। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ, और एक बात और, अगर आप लोग भी ना छत्तीसगढ़ की तैयारी, पीएससी की तैयारी आप लोग बहुत अच्छे से करना चाहते हो घर बैठे ना, तो आप लोग हमारे मोबाइल कोर्स से जुड़ सकते हो। मोबाइल कोर्स में आप लोगों अगर ऑनलाइन वहाँ पर परचेस करते हो तो आप लोगों को वहाँ पर तो आप लोगों को वहाँ पर चार हज़ार दो सौ रुपये में कंप्लीट पैकेज मिलेगा। और ऑफलाइन अगर कूपन के माध्यम से करते हो ना तो उस कूपन के माध्यम से आपको तीन हज़ार छः सौ रुपये मात्र पे करने होंगे और वो जो कूपन है आप लोगों को नज़दीकी बुक स्टोर्स पे मिल जाएगा।
तो वहाँ से कूपन से आप लोग वहाँ पर अगर Mobile कोर्स ज्वाइन करते हो तो आप लोगों को ज़्यादा फायदा मिलेगा। और कूपन आप लोगों को अगर बुक स्टोर्स में अवेलेबल नहीं होता है तो बुक स्टोर्स वाले को बोलिए कि वो आप लोगों को अवेलेबल करवाएगा। ठीक है, तो चलिए इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। तो इस सेशन का जो हमारा लास्ट का प्रश्न है, हाल ही में भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद नई दिल्ली द्वारा छत्तीसगढ़ के किस काजू अनुसंधान परियोजना को बेस्ट काजू सेंटर का अवार्ड दिया गया है? ठीक है, मैंने बताया ना कि कल हम लोग बहुत सारे अवार्ड छत्तीसगढ़ को जो मिला है उसके बारे में बात करेंगे। तो एक लास्ट क्वेश्चन यहाँ पर ये वाला देख कर जाइए। इसी बेसिस पे 2019 में छत्तीसगढ़ को जितने भी नेशनल अवार्ड मिले हैं उन सबको हम लोग यहाँ पर कल डिस्कस करेंगे। तो इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए। ऑप्शन ए है भारतीय काजू अनुसंधान परियोजना जगदलपुर, ऑप्शन बी भारतीय काजू अनुसंधान परियोजना जसपुर या फिर कांकेर या फिर रायपुर। इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन ए भारतीय काजू अनुसंधान परियोजना जगदलपुर को जो है हाल ही में भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद यानी कि इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च काउंसिल की तरफ से छत्तीसगढ़ के भारतीय काजू अनुसंधान परियोजना जगदलपुर को जो है बेस्ट काजू सेंटर का अवार्ड दिया गया है। इसमें कृषि महाविद्यालय जगदलपुर एवं अनुसंधान केंद्र जो है इंदिरा गांधी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की मदद से 1996 से जो है ये काजू परियो-, अनुसंधान परियोजना चला रहा है 1996 से। और इसमें जो है इस साल 2019 में 9 राज्य के 14 अनुसंधान केंद्र शामिल थे, जिसमें से फर्स्ट प्राइज जो है जगदलपुर का ये अनुसंधान केंद्र जीता है। ठीक, तो याद रखिएगा इस प्रश्न का सही जवाब जो होगा ऑप्शन ए होगा। अब बताइए आप लोग टोटल में से कितना सही किए हैं, कितना गलत किए हैं, या फिर कितने को स्किप कर दिए हो, तो इसका जवाब नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। वीडियोस अच्छे लगते हैं तो वीडियोस को लाइक कीजिएगा, टेलीग्राम चैनल से जुड़िएगा, वहां पर हर दिन 50 क्वेश्चंस आप लोगों को प्रैक्टिस सेट दिया जा रहा है, तो उस 50 क्वेश्चंस की मदद से वहां पर आप लोग भी प्रैक्टिस घर में करते रहिए। और बाकी कुछ इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशंस भी वहां पर अवेलेबल करवाए जाते हैं टेलीग्राम चैनल पे, तो टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या आप टेलीग्राम पे डायरेक्ट सर्च कीजिए Competition Community, वहां पर आप लोगों को सारे इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। और अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। और एक बात फिर से मैं आप लोगों को बोल देता हूँ, आज 31 दिसंबर है, तो अब हम लोग मिलेंगे आपसे अगले साल ही। तो फिर से आप लोगों को नौ वर्ष की ढेर सारी शुभकामनाएं, और अपनी लाइफ में क्या बदलाव लाने वाले हो नए साल में, ये आप लोग हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और एक बात और, टेस्ट जो 2 फरवरी को हमारा टेस्ट होने वाला है उसके लिए कल से रजिस्ट्रेशन शुरू हो रहा है, तो आप लोग रजिस्ट्रेशन जरूर करवा लीजिएगा। ठीक है, तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। Thank you, thank you very much.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए Competition Community के YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।